हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। UP R O A R O समीक्षा अधिकारी, दूसरा साठ हज़ार दो सौ चवालीस भर्ती। राजीव नयन का पूरा गैंग लगा हुआ है इस भर्ती को लीक कराने में। साठ से अधिक ऐसे इसने कैंडिडेट चुन रखे थे जिनको अलग अलग काम दे रखा था। किसी को कोई काम करना है, किसी को कोई काम करना है, ठीक है ना। तो राजीव के नाम पर पाँच लाख में एक रिसोर्ट रीवा में बुक किया गया था और इसके पैसे गिरफ्तार अमित के चाचा के खाते से रिसोर्ट में दिए गए थे। रिमांड पर पुलिस ने इसे पाँच दिन की रिमांड पर ले रखा है। राजीव नयन को इससे पूछताछ जारी है और इसे आरोग्यम अस्पताल भी ले जाया गया। और राजीव नयन मिश्रा के नाम पर 16 मार्च को पाँच लाख में बुक किया गया था रिसोर्ट। इसने यहाँ पे R O A R O के 40 अभ्यर्थियों को उत्तर रटवाए थे और लगभग जो डिटेल मिली है कांस्टेबल के लगभग तीन हज़ार कैंडिडेट को इसने रटवाए थे और इसने कई करोड़ रुपए यहाँ से कमाए थे। मतलब ये पूरा पक्का मास्टरमाइंड है इस मामले में, पूरा पक्का मा, मास्टरमाइंड है। पता ना इसको अब पुलिस कैसे छोड़ेगी, भारत सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार कैसे छोड़ेगी, वरना इसका काम छोड़ने लायक नहीं है। काम तो ऐसा है ऐसे जैसे इसे फांसी पर लटका दिया जाए तो अच्छा हो जाएगा। और भी जो आने वाले हैं ना, उनको मतलब थोड़ा जो फन मारने वाले हैं पेपरों में, उनको मामला थोड़ा टाइट मिलेगा, एक दो को फांसी चढ़ जाएगी तो ये मामला फिर पूरी तरीके से बंद हो जाएगा पेपर लीक का। वरना इसी प्रकार से जेल जाते रहेंगे, आते रहेंगे, पैसा कमाते रहेंगे, ये मौज लेंगे, ठीक है ना। और आप लोग गरीब परिवार के जो बच्चे हैं उनके भविष्य के साथ में खेलने का काम ये लोग करेंगे। तो आज पुलिस तामील कराएगी वारंट भी। कस्टडी रिमांड पर इसे लेकर पूछताछ भी कर रहे हैं और अस्पताल भी ले जाया गया और इसे रीवा के रिसोर्ट में भी ले जाया गया था। जेल के सिपाही ने R O A R O का पेपर प्रयाग में किया था वायरल। राजीव को पुलिस लेकर पहुंची नैनी पर नहीं मिला आईफोन। रीवा के रिजॉर्ट में राजीव नयन के नाम से पाँच लाख में की गई थी रसीद बुक। उसने सिपाही भर्ती के 300 अभ्यर्थियों को रिसोर्ट में ले जाकर पेपर हल कराया था। पुलिस को रीवा से राजीव के खिलाफ रसीद समेत कई साक्ष्य मिले। आईफोन की बरामदगी के लिए उससे पूछताछ चल रही है। उसी में कई राज दफन है। सिपाही भर्ती पेपर लीक का खुलासा करने वाले एसटीएफ के एडिशनल एसपी ब्रजेश सिंह ने बताया कि राजीव नयन को पुलिस कस्टडी रिमांड पर लेकर पूछताछ कर रही है। मोबाइल इसने गायब कर रखा है। उस मोबाइल से बहुत सारा बड़ा खुलासा जो है वो हो सकता है, इसलिए इसने मोबाइल को कहीं छुपा रखा है, ठीक ना। सत्रह व अठारह फरवरी को पेपर हुआ था आपको और सोलह फरवरी को इसने रिजॉर्ट में पेपर लीक होने से पहले उसे रटवाया था। ग्यारह फरवरी को आयोजित आर ओ आर ओ की परीक्षा में उसे 10 फरवरी मधुबनी बिहार निवासी सुभाष प्रकाश ने इसे पेपर दिया था। तो बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है, इनको बख्शा नहीं जाए, बस यही कहेंगे कानून से भी, कानून के संरक्षक जो है उनसे भी कि इनको अच्छी से अच्छी और कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए, जिससे कि ऐसे जो नकल कराने वाले कैंडिडेट हैं वो जेल के बाहर ना रह के जेल के अंदर रहें, क्योंकि इनका सही स्थान वो ही है। Thank you, bye bye, जय हिंद।